कराश्ट प्रदेश के जो हमारे सांसद है और विधायक्त हैं वो इसमें मतदाता होते हैं और इरेक्टर भी होते हैं और वो नुमिनीशन भी उनी के द्वारा किया जाता है तो इस द्रिश्टी से जो है वो कल चंडिगड में जहाँ बैठक दुभाई गई है जिसमें भर्टे जिंदा पार्टी के पर्लिमेंटरी बोर्ट द्वारा जो उमिद्वाद तायकिया गया है उ कि मैं समझता हूँ कि जिस प्रकार की बैक्ग्राउंड का उमिद्वार भारते जिन्ता पार्टी जो हिंदुस्तान की आज शास्किय पार्टी के उसने तय किया है उसको सबका समर्थन प्राप्ट होना चाहिए जब उनको मालूम है कि उनका प्रचाशी जो है वो जीत नहीं सकता केबल मात्र जो है वो सांकेतिक रूप से जो है वो चुनाब में किसी उमेद्वार बनाएं यह उप्रुपनी होगा गुपार्टिष्ण गांधी फारुक अव्जूला जी और इसे पूर्ट शरत पुवाद इन सब ने जो है वो प्रक्ष का उमिद्वार जो है वो इसी कारण से जो है वो बनने से मना भी किया है जब इसनी बड़ी बैक्राउंड से लोग जो है वो यह समझते हैं कि भी हम चुराब नहीं यह सकते हमें नहीं लगना चाहिए तो बिना किसी कंट्रोवर्स्टी के एक ट्राइवल और महिला को अपना स्मार्चन जाना चाहिए जाने कि राश्क प्रतपी का चुनाब होना है हरेक्स के पुरदेश के जो हमारे सांसद है और विधायक हैं वह इसमें उतलता होते हैं और इरेक्टर भी होते हैं और साथ इसाथ जो है वह नोमिनि इशंच भी उनी के द्रेस्ती से जो है वो और चंडीगण में जहाए वो बैठत भाइ गई है जिसमें भार्ती जांतापार्टी के पार्लिमेंट्री बोर्ट द्वार हहा उमिद्बास टेकिया गया है उसका नुमिनिशन जो है वो भरा जैता है जिस प्रकार की बैक्ग्राउंड का उमिद्वार भारते जिन्ता पार्टी जो हिंदुस्तान की आज शास्किये पार्टी के उसने तेय किया है उसको सब का समर्थन प्राप्ट होना चाहिए जब उनको मालूम है कि उनका प्रचाशी जो है वो जीत नहीं सकता केबर मात्र जो है वो संकेतिक रूप से जो है वो चुनाब में किसी उमेद्वार बनाएं यह उप्रुपनी होगा गुपार किशन गांधी फारुक अब्दूला जी और इसे पूर्व शरत पुवाद इन सबने जो है वो प्रख्ष का उमिद्वार जी है वो इसी कारण से जो है वो बनने से महना भी किया है जब इसनी बड़ी बैक्राउंड के लोग जो है वो यह समझते हैं कि भी हम चुराब नहीं जीए सकते हमें नहीं लगना चाहिए तो बिना किसी कंट्रोवर्स्टी के ट्राइवल और महिला को अपना स्मार्चन जाना चाहिए झाहिए